हाय फ्रेंड्स, मैं पूरन सिंह स्वागत करता हूं आपका। देखिए, अभी जो पटवार की वैकेंसी आई हुई है, पटवार में पुराने एग्ज़ाम से बिल्कुल पैटर्न चेंज कर दिया गया है और इस बार पटवार एक मायने में देखें तो पटवार पास करना इजी भी है और दूसरे मायने में देखें तो पटवार पास करना थोड़ा टफ भी हुआ, क्योंकि पहले प्रीवियस ईयर पैटर्न को देखें तो उसमें मैथ का ज़्यादा कुछ स्कोप था। इस बार मैथ को बिल्कुल कम कर दिया गया है और इस बार सबसे ज़्यादा जीके को रखा गया है। जीके का सबसे ज़्यादा वेटेज है और इस बार वेटेज को भी थोड़ा सा चेंजेस कर दिया गया है। सब्जेक्ट के अकॉर्डिंग वेटेज भी कम है और सब्जेक्ट भी मोटे मोटे पाँच छः सब्जेक्ट इसमें जोड़ दिए गए हैं, लेकिन फिर भी मैं निष्कर्ष में ये कहूँगा कि सबसे ज़्यादा जीके है। तो देखिए पटवार में क्या चेंज किया है और किस प्रकार से इस बार का एग्ज़ाम होने वाला है, क्योंकि एक ही एग्ज़ाम होगा इस बार। तो देखिए पटवार 2020, सबसे पहले पटवार में अगर मार्किंग की बात करें और क्वेश्चंस की बात करें तो इस बार पटवार में जो क्वेश्चन आने वाले हैं वो क्वेश्चन आपके डेढ़ सौ क्वेश्चन आएंगे पूरे, और एक क्वेश्चन दो नंबर का होगा। तो इस प्रकार से जो आपके टोटल मार्क्स होंगे वो आपके मार्क्स होंगे थ्री हंड्रेड, तीन सौ नंबर होंगे पूरे। अब इस पटवार के सिलेबस में क्या है, तो देखिए सिलेबस में बेसिक सा एक फैक्ट देखें तो एक मैं सर्कल के माध्यम से आपको सिलेबस बताने की कोशिश करूंगा। इसमें एक पार्ट तो बना दिया जाता है आपका जीके का, दूसरा पार्ट हिंदी और इंग्लिश, और एक वेटेज आपका reasoning, reasoning and math. Reasoning को मैंने ऊपर इसलिए लिखा है कि ज़्यादातर रीजनिंग की का सिलेबस दे रखा है, मैथ का कम सिलेबस है बजाय रीजनिंग के। मैथ में मुश्किल से चार से पांच प्रश्नावली दे रखे हैं, बाकी सबसे ज़्यादा रीजनिंग है। और एक सेक्शन बचा आपका कंप्यूटर का। तो इस प्रकार से आपके ये मोटे मोटे से सेक्शन हो गए। इन सेक्शंस में अब हम सब्जेक्ट को काउंट करेंगे तो एक सब्जेक्ट तो आपका जीके का हो गया, एक हिंदी और एक इंग्लिश, इस प्रकार से रीजनिंग, मैथ और कंप्यूटर, तो आपके छह बड़े बड़े सब्जेक्ट हो गए। इनमें से अगर देखें तो जीके जो है, जीके में आपका दोनों पार्ट शामिल हैं इस बार, इंडिया जीके और दूसरा है Rajasthan GK with current affair. India level पे भी करंट अफेयर आएगा आपका और राजस्थान के लेवल पे भी करंट अफेयर आएगा।
क्योंकि स्वाभाविक सी बात है कि जीके का जो वेटेज रखा गया है, इन्होंने सबसे ज़्यादा वेटेज रखा है इस बार, और 45 प्रतिशत भाग में आपकी केवल और केवल जीके आने वाली है। तो सबसे ज़्यादा जीके। इसके बाद सेकंड वेटेज की बात करें तो रीजनिंग और मैथ को मिला के आपका 30 परसेंट वेटेज मैथ और रीजनिंग का रखा गया है। उस प्रकार से हिंदी और इंग्लिश की बात करें तो दोनों का वेटेज मिला के रखा गया है आपका 15 प्रतिशत। तो 15 प्रतिशत वेटेज आपका मैथ सॉरी इंग्लिश और हिंदी का रहा, और बाकी आपका बचा 10 परसेंट, जो 10 परसेंट वेटेज हो जाएगा आपका कंप्यूटर का। तो कहने का तात्पर्य ये है कि आपको सारे सेक्शंस कवर करने हैं, क्योंकि एक सेक्शंस को आपको अगर कवर करोगे तब भी आपके पूरे नंबर नहीं आ पाएंगे, तो इसलिए आपको सारे सेक्शंस कवर करने होंगे। सबसे ज़्यादा आपको जीके में ध्यान देना है, लेकिन ये नहीं है कि जीके में ध्यान दें और कंप्यूटर को छोड़ दें, कंप्यूटर को भी पढ़ना जरूरी है। अब देखिए इंडिया जीके और राजस्थान जीके दोनों बिल्कुल डिफरेंट सब्जेक्ट हैं और काफ़ी बड़े पार्ट में शामिल होते हैं। फाइनली अगर देखा जाए तो इंडिया जीके के जो क्वेश्चंस बनेंगे, इंडिया जीके के 38 क्वेश्चंस आने की संभावना है कि 38 क्वेश्चन केवल और केवल इंडिया जीके से पूछे जाएंगे। दूसरी तरफ देखें तो राजस्थान जीके, राजस्थान जीके के आपके 30 सवाल आने वाले हैं, 30 क्वेश्चंस आने वाले हैं। दोनों को मिलाएंगे तो ये क्वेश्चन का वेटेज बनेगा आपका 68 क्वेश्चंस। तो ये अड़सठ क्वेश्चन आपके हुए जीके के। अगर इनका नंबर ऑफ मार्किंग्स की बात करें तो 68 मल्टीप्लाई 2, तो ये आपकी मार्किंग आ जाएगी 132 नंबर की, सॉरी 136 नंबर की। तो 136 नंबर का तो आपके जीके है, इंडिया और राजस्थान जो दोनों को मिला के। इतना मैं क्लियर करूंगा कि इंडिया जीके में आपका साइंस भी शामिल है। तो इंडिया जीके में क्या-क्या पार्ट होंगे अपन अगले वीडियोज में कवर करेंगे। और फाइनली अगर दूसरा वेटेज की बात करें अपन तो हिंदी और इंग्लिश, हिंदी और इंग्लिश दोनों को मिलाकर जो क्वेश्चंस आने वाले हैं वो क्वेश्चन होंगे आपके 22 क्वेश्चन। 22 क्वेश्चन का अगर वेटेज देखें नंबर ऑफ मार्किंग का तो 22 मल्टीप्लाई 2 तो आपके 44 नंबर के हो गए आपके हिंदी और इंग्लिश। उसके बाद अगर देखें रीजनिंग और मैथ, तो रीजनिंग और मैथ दोनों को मिला के अगर बात करें तो इनका वेटेज 30% है और 30% में जो टोटल नंबर ऑफ क्वेश्चंस बन रहे हैं वो आपके बनेंगे 45 सवाल। 45 को अगर मार्किंग से काउंट करेंगे तो ये आपके हो गए 90 नंबर। तो देखिए जीके हुई आपकी 136 नंबर का, उसके बाद आपका इंग्लिश और हिंदी मिला के हुआ 44 नंबर का और रीजनिंग और मैथ मिला के हुआ आपका 90 नंबर का। उस प्रकार से अगर कंप्यूटर की बात करेंगे तो कंप्यूटर के नंबर ऑफ क्वेश्चंस बनेंगे आपके 15 और नंबर ऑफ मार्किंग बनेगी 30।
तो इस प्रकार से ये 30 नंबर का आपका कंप्यूटर हो गया। फाइनली अगर इन कंप्लीट करके देखें तो देखिए जीके का नंबर हुए आपके एक सौ और छत्तीस, यानी सबसे ज़्यादा नंबर जीके के हैं। 136 में से इसके बाद आगे बढ़ेंगे तो रीजनिंग और मैथ, रीजनिंग और मैथ दोनों को मिला के जो आपके नंबर बनने वाले हैं वो आपके 90 नंबर हैं। इसके बाद तीसरे नंबर का जो वेटेज है वो आपका हिंदी और इंग्लिश का है, तो हिंदी और इंग्लिश दोनों को मिला के आपके नंबर आ रहे हैं कितने, चौवालीस। और लास्ट बचता है आपका कंप्यूटर। तो कंप्यूटर के नंबर ऑफ क्वेश्चंस पंद्रह, तो आपके मार्किंग होगी थर्टी नंबर। इस प्रकार से ये सारा सेक्शन कंप्लीट बन के आपके बनेगा 300 मार्क्स का। 300 नंबर आपको एग्जाम्स में दिए जाएंगे क्वेश्चंस के माध्यम से, और फिर डिपेंड करता है कट ऑफ पे। अगर पेपर इजी रहा तो इसकी कट ऑफ लगभग सभी एग्जाम्स की मोस्ट ऑफ 60 प्लस तो रहती है। तो फाइनली मैं ये कहूँगा कि आप अगर इस बार पास ही करना है आपको पटवार, तो आपको फोकस सारे सेगमेंट पर रखना पड़ेगा, क्योंकि जहाँ जीके इंपॉर्टेंट है तो आपका इंग्लिश भी इंपॉर्टेंट है, हिंदी भी इंपॉर्टेंट है, रीजनिंग भी इंपॉर्टेंट है, मैथ भी है और कंप्यूटर भी है। तो फाइनली इस वीडियो में मैं आपको इत-, इतना बताने की कोशिश कर रहा हूँ कि दरअसल पटवार को पढ़ेंगे कैसे। और फाइनली पटवार को पढ़ने के लिए मैं इतना कहूँगा कि देखिए इस बार थोड़ी सी अच्छी मेहनत की ज़रूरत है आपको, क्योंकि फाइनली इस बार इतना बड़ा सिलेबस कर दिया है जहां इंडिया जी के पूरा part history, geography, polity, economics और साइंस भी शामिल है, विद करंट अफेयर भी शामिल है। राजस्थान लेवल पे भी लगभग वही सब्जेक्ट आने वाले हैं। तो ये इंडिया वाला, सॉरी जीके वाला जो पार्ट है आपका बहुत बड़ा सब्जेक्ट है। तो जीके वाले पार्ट को कम से कम आपको रेडी करने में एक लंबी स्ट्रेटजी की ज़रूरत है। बाकी सब्जेक्ट्स आपके लगभग कवर होंगे, हिंदी और इंग्लिश ज़्यादा सिलेबस नहीं है उनका, तो आप इसको जल्दी रिकवर कर पाएंगे। इसके बाद बचता है रीजनिंग और मैथ। तो रीजनिंग और मैथ में आपको मोस्ट ऑफ प्रैक्टिस की ज़रूरत है। इसके बाद बचता है आपका कंप्यूटर, तो कंप्यूटर को भी आपको हल्के में नहीं लेना चाहिए। और फाइनली कंप्यूटर को भी आपको बेसिक्स जो सवाल आते हैं उस बेस पे आपको कंप्यूटर को भी तैयार करना है। तो ये आपका पटवार 2020 का एक सिलेबस हुआ कि कौन-कौन से सब्जेक्ट और किस रूप में कितने नंबर के आने वाले हैं, कितना वेटेज रहेगा, तो सबका फाइनली इस पूरे के पूरे सर्किल में आपको अच्छे से कवर करा दिया गया है। अगले वीडियोस में मैं आपको बताना चाहूँगा कि जीके में कौन से पार्ट होंगे, इंडिया जीके में क्या आएगा, राजस्थान जीके में क्या आएगा, हिंदी में क्या पार्ट शामिल है, इंग्लिश में क्या है, रीजनिंग में कौन सी प्रश्नावलियाँ हैं, मैथ में कौन सी है, कंप्यूटर में क्या दिया गया है सिलेबस के अकॉर्डिंग। तो ये नेक्स्ट वीडियोज़ में आपको देखने को मिलेगा। फाइनली इसको आप ध्यान रखें और अगले वीडियो का वेट करें।
तो इस प्रकार से आपका ये जो पटवार का सेगमेंट हुआ, फाइनल हुआ। अब देखिए, आपको रोज़ के रोज़ मैं आपको वीडियो डालूंगा और उसमें आप रोज़ के रोज़ घर बैठ के भी आपकी स्टडी कर सकते हैं। फाइनली जो डेली के टॉपिक वाइज वीडियोज़ होंगे उनको आप एक रफली या तो एक वाइट पेपर शीट लेके बैठिएगा और जो जो इम्पोर्टेंट लगे आप उसको नोट करते रहिएगा, क्योंकि परीक्षा पास करने के लिए आपको एक वेल स्टडी की ज़रूरत है, स्ट्रेटजी की ज़रूरत है। और ये स्ट्रेटजी देखो, पढ़ना मायने नहीं रखता, स्मार्ट तरीके से पढ़ना आपको ज़रूरत है, क्योंकि सभी लोग पढ़ते हैं, सभी लोग नौकरी लगने से रहे, नौकरी वही लगते हैं जॉब गवर्नमेंट जॉब में वही जा पाते हैं जो एक स्मार्ट तरीके से और एक स्ट्रेटजी वेल वेल बेस्ड आप तैयारी कर पाएंगे। तो फाइनली इस वीडियो में मैं आपको इतना ही बताना चाहूँगा। अगले वीडियोज़ में हम फिर मिलेंगे। Thank you, welcomes. आप आप इस वीडियोस को रोज़ देखते रहें ताकि आपको कुछ न कुछ हर डे नए नए टॉपिक्स देखने को मिलेंगे, नए नए कुछ चेंजेस देखने को मिलेगा। ठीक, बाय।